Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brains, जहां बच्चों आपको क्लास केजी से क्लास ट्वेल्थ तक की फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। इसी सिलसिले को अगर आगे बढ़ाएं तो पिछली क्लासेस में हम बात क्या कर रहे थे? पिछली क्लासेस में हम बात कर रहे थे अपने चैप्टर states of matter के बारे में और बात करी थी मैटर की कितनी स्टेट होती है। मैटर की तीन स्टेट होती हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। जैसे कि मैं पिछली क्लास का पूरा डिस्कस करता हूं पहले, फिर आगे बढ़ता हूं। गैसियस स्टेट के बारे में बात करा था हमने, डिफरेंट डिफरेंट गैसियस लॉ के बारे में बात करा था और लास्ट क्लास में जो हमने डिस्कस करा था वो डिस्कस करा था हमने बेटा Dalton's law of partial pressure के बारे में। आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं ग्राहम लॉ ऑफ डिफ्यूजन। ये NCERT में नहीं दिया हुआ है, लेकिन मेरे बच्चों Graham's law of diffusion से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं लास्ट ईयर्स में, मैंने नीट में और जेई में देखे हुए हैं, तो नीट और जेई के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। What is Graham's law of diffusion, या कुछ लोग इसे ग्राहम्स लॉ ऑफ इफ्यूजन भी कह देते हैं। क्या है डिफ्यूजन, क्या है इफ्यूजन, इस सारी मोहमाया को आज अपन समझेंगे। तो इसी जोश और जुनून के साथ सबसे पहले निकालिए अपनी कॉपी और निकालिए अपना पेन, शुरू करते हैं एक साथ कहानी मेरी जुबानी। चलिए भैया, सबसे पहले बात करते हैं डिफ्यूजन क्या होता है। मुझे कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, कभी परफ्यूम वर्फ्यूम छींचा ना, छिच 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 छिच। अभी पहले ये मत समझो कि डिफ्यूजन क्या है, छिच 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 छिच। परफ्यूम कोई उधर छींचा, मेरे कानों तक, कानों तक नहीं रहे, नाक तक खुशबू आ गई। खुशबू किसी फूल की सूंघ के हम पता कर लेते हैं, ये डिफ्यूजन की वजह से होता है, ये डिफ्यूजन की वजह से होता है। अगरबत्ती उस कोने में जलाई, अगरबत्ती की महक इधर तक आ गई, अगरबत्ती की महक इधर तक आ गई। मतलब क्या होता है, किसी भी पार्टिकल्स का हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूव करना, कोई एक्सटर्नल प्रेशर ना हो, कोई एक्सटर्नल प्रेशर नहीं, अपने आप मूव करना, ये कहलाता है डिफ्यूजन। ठीक है, मिक्सिंग ऑफ मतलब सुनना, mixing of gases, mixing of gases किस वजह से होता है? डिफ्यूजन की वजह से होता है। किस वजह से होता है? डिफ्यूजन की वजह से होता है। कहानी को आप डिटेल में पढ़ते हैं, अपन देखते हैं क्या है। What is diffusion. सबसे पहले ग्राहम लॉ ऑफ डिफ्यूजन से पहले हम डिफ्यूजन, हर एक पॉइंट को पहले डिस्कस करें। डिफ्यूजन क्या होता है? The tendency of mixing. अभी मैंने कहा गैसेस जब मिक्स होती हैं तो the tendency of mixing of non reacting gases from each other spontaneously is known as a diffusion. ये कैसा होता है? विदाउट एक्सटर्नल प्रेशर, आपको बाहरी प्रेशर की जरूरत नहीं पड़ेगी, गैसें अपने आप मिक्स हो जाएंगी। चलिए दूसरी चीज, the property of flow of molecule, the property of flow of molecule मैंने अभी बताया, from higher concentration, from higher concentration to lower concentration. आपने अगरबत्ती जलाई, ठीक है, अगरबत्ती के जो मॉलिक्यूल हैं, फ्रेग्रेंस वाले मॉलिक्यूल हैं, बढ़ते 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 पूरी जगह फैल गए, पूरी जगह फैल गए। कोई एक्सटर्नल प्रेशर लगाना लगाना पड़ा क्या? नहीं। पहले वहां हायर कंसंट्रेशन था, हायर कंसंट्रेशन से वो पूरे लोअर कंसंट्रेशन में फैल गए। मतलब डिफ्यूजन क्या होता है? The property of the flow of molecule from higher concentration to lower concentration from a small hole, from a small hole आ, ये हटा दीजिए, ये हटा दीजिए। Higher concentration to lower concentration is known as diffusion, is known as diffusion. ये विदाउट एक्सटर्नल प्रेशर के होता है। ये कैसा होता है? विदाउट एक्सटर्नल प्रेशर के होता है। तो इन डिफ्यूजन एक्सटर्नल प्रेशर कितना होता है मेरे बच्चों? कांस्टेंट होता है। एक्सटर्नल प्रेशर कैसा होता है मेरे बच्चों? कांस्टेंट होता है। प्लीज पहले इसे नोट डाउन करो, प्लीज पहले इसे नोट डाउन करो। The property of flow of molecule from higher concentration to lower concentration without external pressure या एक्सटर्नल प्रेशर कांस्टेंट हो तो उसे अपन नाम देते हैं डिफ्यूजन, उसे अपन नाम देते हैं मेरे बच्चों डिफ्यूजन। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ाते हैं कहानी को, इसे नोट डाउन मत करना, आगे बढ़ाते हैं कहानी को। अब बात करते हैं इफ्यूजन क्या होता है। इफ्यूजन क्या होता है? कुछ बताने की जरूरत नहीं है, कुछ बताने की जरूरत नहीं है। गुब्बारा लिया मैंने, बर्थडे में गुब्बारा तो फुलाया होगा ना, लॉजिक समझना, गुब्बारा फुलाया, गुब्बारा फूल गया, गुब्बारा फूल गया। मान लीजिए ये गुब्बारा लिया, बलून लिया, ये बलून फूल गया। अब बलून में एक छोटा सा होल कर दो, एक बलून में एक छोटा सा होल कर दो, अंदर प्रेशर हाई है, बाहर प्रेशर लो है। इस छोटे से होल से भुर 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 कहते करते हुए गैसेस बाहर निकल जाएँगी, गैसेस बाहर निकल जाएँगी। इसे नाम दिया जाता है इफ्यूजन। समझना लॉजिक क्या है। The property, the property of flow of molecule from higher concentration, ठीक है, from higher concentration to lower concentration from a small hole with external pressure, with external pressure, ध्यान दीजिए, is known as, is known as effusion. इसमें एक्सटर्नल प्रेशर क्या होता है मेरे बच्चों? वेरी कर जाता है। क्या कर जाता है? वेरी कर जाता है। क्लियर है? इफ्यूजन समझ गए। किसी स्मॉल होल से गैसियस मॉलिक्यूल का बाहर जाना क्या कहलाता है? इफ्यूजन कहलाता है। इसमें एक्सटर्नल प्रेशर क्या कर जाता है? वेरी कर जाता है। प्लीज नोट डाउन करिए इसे, प्लीज इसे पहले नोट डाउन करिए। अब आप समझ गए कि सर डिफ्यूजन क्या है, इफ्यूजन क्या है। ध्यान देते हैं, ध्यान देते हैं। चलो अब अपन बात करते हैं Graham's law of diffusion के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? Graham's law of diffusion के बारे में। Graham's law of diffusion rate of diffusion के बारे में बताता है। किसके बारे में बताता है मेरे बच्चों? रेट ऑफ डिफ्यूजन, आर के बारे में बताता है कि भैया रेट ऑफ डिफ्यूजन किस पे डिपेंड करता है। पहले लॉजिक समझना, रेट ऑफ डिफ्यूजन गैस की किस प्रॉपर्टी पे डिपेंड करता है। तो उससे पहले समझ जाएँ कि रेट ऑफ डिफ्यूजन होता क्या है। At constant temperature and pressure, किसी कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर पे the distance travel by, travel by the diffused gas, the distance travel by the diffused gas, या तो हम इसे ये भी बोल सकते हैं in terms of volume of diffused gas या in terms of mole of diffused gas in per unit time, in per unit time is called rate of diffusion.
Is called the rate of diffusion. What is rate of diffusion? The distance traveled by the, uh, diffused gas in per unit time is called rate of diffusion. जल्दी आइए। The distance traveled by the diffused gas in per unit time is called the rate of diffusion. Is called the rate of diffusion. Clear है? हर एक छोटी छोटी चीज बताते हुए चल रहा हूं कि डिफ्यूजन क्या है, इफ्यूजन क्या है, रेट ऑफ डिफ्यूजन क्या है, कि भैया कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर ले लिया तो distance travel by the gas in per unit time is called rate of diffusion. चलिए सर कोई दिक्कत नहीं, चलिए सर कोई दिक्कत नहीं इसमें। अब डिस्कस करते हैं रेट ऑफ डिफ्यूजन के बारे में डिस्कस कर लिया। अब बात करते हैं रेट ऑफ डिफ्यूजन के बारे में grahams law क्या कहता है। grahams law जो था उसे प्रपोज करा थॉमस ग्राहम ने। थॉमस ग्राहम ने कब प्रपोज करा मेरे बच्चों? 1833 में। कब प्रपोज करा? 1833 में। ये लॉ क्या कहता है? This law states that at constant pressure, किसी कांस्टेंट प्रेशर पे और टेम्परेचर पे, टेम्परेचर पे जो रेट ऑफ डिफ्यूजन या इफ्यूजन होता है किसी गैस का, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्क्वायर रूट ऑफ डेंसिटी। मतलब क्या है, इसको अगर मैं कहूं सिंप्लीफाई करके, rate of diffusion is inversely proportional to under root of density, under root of density. या सिंप्लीफाई करके लिखूं, रेट ऑफ डिफ्यूजन को अगर आर से करूं तो it is under root of square root of density, under root of square root of density. This is rate of diffusion. Rate of diffusion gas की डेंसिटी पे डिपेंड कर रहा है। ये पहला तरीका, ये पहला तरीका। अभी और इसके वेरिएशन देखूंगा मैं। अब मान लीजिए दो गैसेस हैं, if R one and R two represent the rate of diffusion of two gases, दो गैसेस हैं, उनका rate of diffusion R one और आर टू है, ठीक है, एंड उनकी डेंसिटी कितनी है मेरे बच्चों, डी वन और डी टू है, ठीक है। तो भैया हम ये बोल सकते हैं R one by R two is equal to under root of D two by D one. Yes sir, बिल्कुल बोल सकते हैं। अगर कभी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आए तो ये फॉर्मूला लगा देना। डेंसिटी के टर्म में अगर रेट ऑफ डिफ्यूजन पूछे तो आप ये फॉर्मूला लगा सकते हैं। दूसरी चीज, एक और चीज जो होती है मेरे दिमाग में याद आ रही है, याद आ रही है, कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन पढ़ा हुआ है मैंने, ध्यान दीजिए, कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन पढ़ा हुआ है। जो रेट ऑफ डिफ्यूजन होती है, रेट ऑफ डिफ्यूजन होती है, रेट ऑफ डिफ्यूजन होती है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है प्रेशर के, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है प्रेशर के। अगर प्रेशर ज़्यादा है तो डिफ्यूजन भी कैसा होगा मेरे बच्चों, अगर प्रेशर ज़्यादा है तो डिफ्यूजन भी ज़्यादा होगा। और अगर एग्जामिनर इसे दो गैसों के लिए कंपेयर करे तो क्या मैं इसे ऐसा लिख सकता हूँ, दो गैसों के लिए कंपेयर करें तो R one by R two is equal to P one by P two. Yes sir, बिल्कुल लिख सकते हो। Rate of diffusion directly proportional होती है प्रेशर के। किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है? प्रेशर। प्लीज इसे नोट डाउन करो, प्लीज इसे नोट डाउन करो। रेट ऑफ डिफ्यूजन क्लियर है। इसके बारे में कौन बताता है? Graham's law of diffusion बताता है। कौन बताता है? Graham's law of diffusion बताता है।
ले लिया स्क्रीनशॉट, चलिए आगे बढ़ाता हूं कहानी को, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट कहानी क्या है, अगर दो गैसें हैं, मान लीजिए आपके पास दो गैसें हैं, आपके पास दो गैसेस हैं, ठीक है, एक गैस है गैस वन, उसका रेट ऑफ डिफ्यूजन है आर वन, दूसरी गैस है गैस टू, उसका रेट ऑफ डिफ्यूजन है are to. मान लीजिए पहली जो गैस है उसका मॉलिक्यूलर मास है एम वन और दूसरी गैस है जो उसका मॉलिक्यूलर मास है एम टू, ठीक है। तो रेट ऑफ डिफ्यूजन इस केस में ध्यान देना, rate of diffusion, rate of diffusion inversely proportional होगी किसके, under root of molecular mass के। वाह सर, अभी हमने देखा था rate of diffusion inversely proportional to under root of density थी। अगर मैं इसका डिफ्यूजन का रेट देखूं आर वन, इसके डिफ्यूजन का दूसरी गैस के रेट, आ, दूसरी गैस का रेट ऑफ डिफ्यूजन देखूं are to, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, under root of M two by M one, under root of M two by M one. यही फॉर्मूला उसने यहाँ पे बात करी है कि दो गैसेज हैं भैया, उनका rate of diffusion R one और are to है, तो उनकी अ, अगर मॉलिक्यूलर वेट के टर्म में पूछें तो भैया क्या होगा, rate of diffusion under root of M two by M one. चलिए सर कोई इशू नहीं, चलिए सर कोई इशू नहीं। आर वन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, rate of diffusion of gas one, R two किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रेट ऑफ डिफ्यूजन ऑफ या, या rate of effusion of gas two, M one किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, molar mass of gas one, या एम टू किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मोलर मास ऑफ गैस टू को रिप्रेजेंट कर रहा है। रेट ऑफ डिफ्यूजन और effusion is inversely proportional to molecular mass, यहां पे भी आप देख सकते हैं। चलिए आइए, जो क्वेश्चन पूछे हम कर देंगे, जो क्वेश्चन पूछे हम कर देंगे, क्लियर है। चलिए ना, ये कॉन्सेप्ट थे, इस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दो क्वेश्चन, दो कॉन्सेप्ट दिमाग में याद रख लेना, कभी भी ग्राहम लॉ ऑफ डिफ्यूजन या रेट ऑफ डिफ्यूजन के बारे में बात करें, बोलो क्या बोला मैंने बच्चों, ग्राहम लॉ ऑफ डिफ्यूजन या इफ्यूजन या रेट ऑफ डिफ्यूजन या इफ्यूजन के बारे में बात करें तो दो फॉर्मूले याद रखना, rate is inversely proportional to under root of D या rate is inversely proportional to under root of molecular mass. सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, अनुराग सर का थंब रूल याद रख लेना। चलिए, under similar condition, similar condition है, बिल्कुल सही है sir. Which of following gases will diffuse, कौन सी गैसें डिफ्यूज होगी four times as quickly as oxygen, as quickly of as oxygen. चलिए ठीक है, अब आपको पता है रेट ऑफ डिफ्यूजन किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मॉलिक्यूलर मास के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। चलिए मान लिया मैंने कि कोई गैस है आर, उसका रेट ऑफ डिफ्यूजन है, ओ, कोई गैस है उसका rate of diffusion R gas बोल दिया, और मेरे पास है रेट ऑक्सीजन गैस के डिफ्यूजन की। चलिए अब आपको क्या बोल रहा है, under similar condition which of the following gas will diffuse four times.
अब अगर मॉलिक्यूलर मास के टर्म में बोलूं तो क्या रिलेशन आएगा, mass of oxygen upon mass of gas, mass of gas. अलग अलग गैस दी हुई है, पता कर लेते हैं कौन सी गैस है। अब आपको पता है क्या पूछ रहे हैं, under similar condition which of the following gas will diffuse four times as quickly as oxygen. इसका रेट कितना है, फोर टाइम्स है, किसकी तुलना में, ऑक्सीजन की तुलना में। अगर ऑक्सीजन का रेट आर है तो इसका रेट कितना हो गया, फोर टाइम्स हो गया। ऑक्सीजन का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है मेरे बच्चों, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूलर मास होता है थर्टी टू। अब हमको पता करते हैं कौन सी गैस आ रही है, कौन सी गैस आ रही है। चलो चेक करते हैं। आर से आर कट गया मेरे बच्चों, आर से आर कट गया। अब मैंने अगर इसका अंडर रूट करा, इसका मैंने अंडर रूट करा तो ये तो हो गया मेरा कितना, आ, इसका स्क्वायर करते हैं तो स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा। चलो अंडर रूट हटाना है ना, तो इसका स्क्वायर कर दिया, ये आ गया सिक्सटीन। अब इसका स्क्वायर करा तो अंडर रूट हट गया, ये आ गया थर्टी टू और ये आ गया mass of gas. Mass of gas पता कर लिया हमने कितना आया, मास ऑफ गैस पता कर लिया thirty two divide by sixteen, mass of gas आ गया टू। तो कौन सी गैस होगी वो, कौन सी गैस होगी बताइए, किसका मास टू आता है, हाइड्रोजन गैस का मास टू आता है। तो भैया वो गैस होगी जिसका रेट ऑफ डिफ्यूजन ऑक्सीजन की तुलना में फोर टाइम्स होगा। Answer should be hydrogen, answer should be hydrogen. समझ आया इस क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं मेरे बच्चों, समझ आया क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं? और क्वेश्चन कराऊंगा, चिंता ना करिए, और क्वेश्चन कराऊंगा, पहले इसे नोट डाउन करो, और क्वेश्चन कराऊंगा, चिंता ना करिए, पहले इसे नोट डाउन करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा। The rates of diffusion of hydrogen and ये hydrogen and deuterium, what is deuterium, what is deuterium? अगर नहीं पता आपको तो मैं आपको बता दूं, अगर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं। हाइड्रोजन के कितने आइसोटोप होते हैं, तीन आइसोटोप होते हैं। आइसोटोप मतलब मेरे बच्चों एटॉमिक नंबर से मास डिफरेंट डिफरेंट। एक होता है प्रोटियम, एक होता है प्रोटियम, ध्यान देते चलना, एक होता है ड्यूटीरियम, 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 और एक होता है मेरे बच्चों ट्राइटियम, ट्राइटियम, ट्राइटियम। ठीक है, एक का एटॉमिक, एटॉमिक नंबर सबका सेम, लेकिन मास डिफरेंट डिफरेंट है, मास डिफरेंट डिफरेंट। अगर एटॉमिक नंबर सेम और मास डिफरेंट डिफरेंट हो तो उसे हम कहते हैं आइसोटोप। ठीक है, तो rate of diffusion of hydrogen and deuterium are in the ratio. अब ड्यूटीरियम का मास कितना होगा खुद ही बताइए। हाइड्रोजन का मास कितना है, वन है, ड्यूटीरियम का डबल है। अगर एक एटम का मास वन है तो एच टू का कितना हुआ टू, और ड्यूटीरियम का कितना हुआ मेरे बच्चों, ड्यूटीरियम का कितना हुआ फोर हुआ।
एक एटम का मास दो है तो मॉलिक्यूल का कितना आया, फोर आया। अब अपने को रेट ऑफ डिफ्यूजन पता करना है, तो आपको तो पता ही है रेट ऑफ डिफ्यूजन किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है मेरे बच्चों, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है under root of molecular mass के, under root of molecular mass के। चलिए हम बात करें रेट ऑफ हाइड्रोजन की और हम बात करें रेट ऑफ ड्यूटीरियम की, तो हमारे पास आ गया mass of deuterium, mass of deuterium upon mass of hydrogen, ठीक है सर, आ गया। मतलब सर रेट ऑफ हाइड्रोजन और रेट ऑफ ड्यूटीरियम का रेशियो अगर हम पता करें तो हमारे पास कितना कितना आ रहा है रेशियो, हमारे पास रेशियो आ रहा है ड्यूटीरियम का मास फोर, हाइड्रोजन का मास टू, रेशियो कितना आ रहा है under root of two upon one. This is the ratio, this is the ratio. Check करो कौन सा आंसर होना चाहिए, चेक करो, answer should be B. Answer कौन सा होना चाहिए, बी होना चाहिए। अच्छा सर इस तरीके के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बेटा वो एग्जामिनर है, जैसे भी क्वेश्चन पूछे हर वैरायटी में आपके सामने लेके आऊंगा। पहले नोट डाउन करिए इसे। Rate of diffusion of hydrogen and deuterium are in the ratio under root of two is to one, under root of two is to one. चलिए आगे बढ़ाता हूं कहानी को, बढ़ा ले कहानी को आगे, बढ़ा ले मेरे बच्चों कहानी को आगे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट कहानी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following pair of gases will have identical rate of effusion under similar condition, under similar condition. चलो चेक करते हैं। अब आपको पता है कि रेट ऑफ डिफ्यूजन या इफ्यूजन इनवर्सली प्रोपोर्शनल है under root of molecular mass के। अगर मॉलिक्यूलर मास सेम हुआ, क्या लिख रहा हूं मैं, ध्यान देना, if molecular mass is same, if molecular mass is same, अगर मॉलिक्यूलर मास सेम है, if molecular mass is same, मतलब sir rate of diffusion and effusion is also same, then rate of diffusion, then rate of diffusion and effusion and effusion and effusion is also same, is also same, is also same. चलिए बात करते हैं डाईप्रोटियम, प्रोटियम, अभी मैंने बताया हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं, protium, deuterium, tritium. Diprotium H2 और डाई ड्यूटीरियम D2, इसका मोलर मास कितना हुआ टू, इसका मोलर मास कितना हुआ फोर। आंसर बिल्कुल सेम नहीं हो सकता, मॉलिक्यूलर मास सेम होना चाहिए। कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और ईथेन, ईथेन क्या होता है C two H four, C two H four. चलो चेक करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का मास कितना होता है। कार्बन डाइऑक्साइड के मास के बारे में बात करें तो कार्बन बारह प्लस ऑक्सीजन सोलह प्लस सोलह, ये हो गया चौवालीस, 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 फोर्टी फोर। ईथेन है, ईथेन के बारे में बात करें, ईथेन के बारे में बात करें कार्बन बारह प्लस बारह प्लस हाइड्रोजन वन प्लस वन टू, चौबीस दो छब्बीस, ये भी नहीं हो सकता, मोलर मास डिफरेंट है। Di deuterium, di deuterium D two, molar mass कितना आया इसका four. And helium, helium, helium का भी मोलर मास कितना होता है भैया फोर। हो हो हो, रेट ऑफ डिफ्यूजन या इफ्यूजन कैसी होगी, सेम होगी, क्योंकि it is directly इनके मोलर मास कैसे आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं। लास्ट चेक कर लेते हैं, इथीन और इथेन दोनों का मोलर मास सेम हो ही नहीं सकता। एक एल्कीन है, एक एक एल्कीन है तो एक क्या है, एल्केन है। तो answer should be C, answer should be C. Please note down करिए इसे, आंसर क्या होगा, सी होगा। क्लियर है, क्लियर है मेरे बच्चों? इस तरीके से हमने ग्राहम लॉ ऑफ डिफ्यूजन और उसके सारे क्वेश्चन खत्म कर दिए। एक छोटा सा टॉपिक था जिसे मैंने बहुत बढ़िया तरीके से आपके सामने लेके आया और उसे हमने कंप्लीट कर दिया। ये NCERT में नहीं दिया हुआ है मेरे बच्चों, लेकिन मैंने आपसे कहा कि NCERT में दिया हो या ना दिया हो, हम हर टॉपिक को एकदम परफेक्शन के साथ खत्म करेंगे। ठीक है, चलिए इसके अलावा आप, आप देख ही रहे हैं कभी कभार डेली एक वीडियो, दो वीडियो, कई बार तीन वीडियो, इतने वीडियोस आ रहे हैं। सर हमें प्रॉब्लम हो रही है, वीडियोस मिल नहीं पा रहे। बहुत सारे बच्चों के कमेंट आते हैं, बहुत सारे बच्चों के कमेंट आते हैं, कुछ बच्चों के कमेंट आते हैं सर आप नीट और जेई लेवल का पढ़ा रहे हैं यानी। अरे मेरे बच्चों यही लेवल है, बार बार कहता हूं ये नीट में आया है, ये जेई में आया है, यही तो है। ठीक है, चलिए बेसिक सबका एक ही है। अब बात करें कि इतने सारे वीडियोस कैसे सर्च करें। दूसरा ऑप्शन आप देख सकते हैं, आप जाइए w w w dot magnet brains dot com पे। जैसे ही आप जाएंगे Magnet Brains डॉट कॉम पे मेरे बच्चों आपको एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब अगर आपको क्लास 11th के वीडियोस फाइंड करने हैं Chemistry में तो क्लास 11th पे क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लास 11th में क्लिक करेंगे ना मेरे बच्चों, तो अलग-अलग टीचर्स, Chemistry के टीचर, पॉलिटिकल साइंस के, मैथ्स के, बायोलॉजी के आपको मिल जाएंगे। अब जो सब्जेक्ट आपको पढ़ना है सब अपने टी-, अ, टीचर्स जो हैं एक्सपर्ट है उस चैप्टर पे क्लिक करिए, या जो सब्जेक्ट पढ़ना है उस पर क्लिक करिए। जैसे आपको Chemistry पढ़ना है, आपने Chemistry पे क्लिक करा तो मेरे बच्चों आपको ये एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा Chemistry का, जहां मैं Chemistry पढ़ाता हुआ दिख जाऊंगा। अभी तक जितना सिलेबस हुआ है आपको अवेलेबल हो जाएगा। जैसे कि अपन चैप्टर 5 पे हैं, chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5 तक वीडियोस आपको मिल जाएंगे। आप क्लिक करिए चैप्टर 3 पे, आपको चैप्टर 3 से रिलेटेड जो भी वीडियोस होंगे मैं पढ़ाता हुआ दिख जाऊंगा। इस तरीके से मेरे बच्चों आपको क्लास केजी से क्लास 12 तक की हर सब्जेक्ट, हर एजुकेशन फ्री प्रोवाइड की जा रही है। हम टीचर्स आपके लिए जोश और जुनून के साथ मेहनत करते जा रहे हैं। आपसे भी यही एक्सपेक्ट करते हैं कि आप भी उसी जोश और उसी जुनून के साथ उत्साह बनाए रखें। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो कैसे लगा, और जो ज़रूरतमंद है उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाइए, और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जैसा कि मैं आखिरी में आपसे कहना चाहूँगा। ठीक है, तो आज की कहानी को यहीं विराम देते हैं। Thank you so much.